इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Instagram अकाउंट के साथ अपने Facebook के अकाउंट को कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने Instagram पर अगर कोई भी फ़ोटो, वीडियो या फिर स्टोरी को अपलोड करेंगे तो वो आपके Facebook अकाउंट पर ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगी। तो अगर आपको भी जानना है कि कैसे Instagram अकाउंट के साथ Facebook अकाउंट को लिंक करना है तो आगे इस वीडियो को कंटिन्यू एंड तक वॉच कीजिए। और इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से ही कर दीजिए। तो सबसे पहले आपको अपने Instagram अकाउंट से अपने Facebook के अकाउंट को लिंक करने के लिए आपको Facebook एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। Facebook एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको अपने Facebook पर उस आईडी से लॉगिन करना है जिस आईडी को आप अपने Instagram पर लिंक करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपने उस अकाउंट से यहाँ पर लॉगिन कर लिया जिस अकाउंट को मैं अपने Instagram अकाउंट से लिंक करना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद अब आपको Instagram एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लेना। Instagram एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको यहाँ कॉर्नर पर आपका वो अकाउंट दिखाई देगा जो अभी आपके Instagram पर लॉगिन होगा। तो मैं यहाँ पर इस कॉर्नर पर जो प्रोफाइल का आइकन दिख रहा है उस पर टैप करूंगा। आप अपने प्रोफाइल पर यहाँ से ऐसे ही टैप करेंगे। उसके बाद आपको सबसे ऊपर पर थ्री डॉट का एक आइकन दिखाई देगा, तो आपको इस पर टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन सबसे फर्स्ट पर ही दिखाई देगा अकाउंट सेंटर का, तो आपको इसके आगे जो ये एरो का ऑप्शन है इस पर टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब सबसे फर्स्ट पर ही आपको प्रोफाइल्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा। जब आप इस एरो पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास मेरा जो insta का अकाउंट है वही लॉगिन है। यहाँ पर आपको Facebook अकाउंट अभी दिखाई नहीं देगी क्योंकि मेरा जो Facebook का अकाउंट है वो अभी अपने Instagram के साथ मैंने लिंक नहीं किया है। तो वो लिंक करने के लिए आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा शेयरिंग अक्रॉस प्रोफाइल का, तो इसके आगे जो ये एरो का ऑप्शन है आपको इसके ऊपर टैप करना है। Then यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐड अकाउंट्स का, तो आपको इसके ऊपर टैप करना है। अब यहाँ पर आपके सामने में दो ऑप्शंस ओपन हो जाएगी कि आप Facebook अकाउंट को ऐड करना चाहते हैं या फिर insta अकाउंट को। तो मैं अपने Facebook अकाउंट को यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर टैप करूँगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सबसे फर्स्ट पर ही जो आपको बोला था कि आप Facebook एप्लीकेशन को डाउनलोड कर कर अपने प्रोफाइल को पहले लॉगिन कर ले, उसके कारण यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो Facebook का अकाउंट है वो ऑटोमेटिक फैच हो गया। अब मैं यहाँ से कंटिन्यू के ऑप्शन पर टैप करूँगा। Then यहाँ पर यस फिनिश एडिंग के ऊपर टैप करूँगा। कुछ सेकंड्स वेट करने के बाद आपका जो Facebook अकाउंट है वो आपके Instagram के साथ ऐड हो जाएगी। अब आपको क्या करना है कि सबसे फर्स्ट पर जो आपको Instagram अकाउंट आपका शो होगा उसके आगे में जो एरो का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप करना है। Then आपको यहाँ पर योर Instagram पोस्ट इसको ऑन कर लेना है, फिर स्टोरी इसको ऑन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर योर Instagram रील का जो एक ऑप्शन है उसको यहाँ से सेट अप कर लेना है, देन यहाँ पर अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद अगेन Facebook के आगे जो ये एरो का ऑप्शन है इस पर भी टैप कर लेना है। देन यहाँ पर सबको यहाँ से ऑन कर देना है। ये ऑन करने के बाद क्या होगा कि आप अगर Facebook पर कोई भी स्टोरी लगाएंगे या कोई पोस्ट करेंगे तो वो आपके Instagram पर ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगी। और अगर आप insta पर कोई भी फ़ोटो वीडियो या फिर स्टोरी को अपलोड करेंगे तो वो आपके Facebook अकाउंट पर ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगी। तो इतना इजी था अपने Instagram अकाउंट से अपने Facebook के अकाउंट को ऐड करना। आगे अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक, साथ ही अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर भी रख सकते हैं, क्योंकि मैं इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ को इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ।